सिंह राशि के सभी भाई बहनों का सादर अभिवादन। आज हम समझने जा रहे हैं राहु और बुध के उस अनुपम प्रस्तुति को, उस अनुपम संगम को जो आपके जीवन में 18 साल बाद 18 दिनों के लिए घटित होने जा रहा है। वास्तव में ये संजोग क्यों है इतना खास? क्या हमारे जीवन में इस घटनाओं का एक शुभ संजोग मिलेगा? क्या हम जो सोचेंगे वो कार्य हमारे पूर्ण होंगे? इस बात को उजागर करने के लिए आप इस चार्ट में देखिएगा, सिर्फ यहाँ पर सिंह राशि लिखा हुआ है और बाकी किसी भी ग्रहों को हमने इन्वॉल्व नहीं किया है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको लाइफ Prediction देकर के बताएंगे कि वास्तव में कैसे आप अपनी कामनाओं की सिद्धि विथ लॉजिक आप इसे पकड़ पाएंगे और उस पर कार्य करके अपनी श्रेष्ठता को प्राप्त जरूर कर पाएंगे। समझिएगा, होता क्या है कि राहु देव ठीक आपके बारहवें भाव पर पिछले तीस अक्टूबर सन 2023 से आए हुए हैं। अब ये जो 12 नंबर की राशि है ये राहु के पास, राहु इस भाव पर उपस्थित है। माना जाता है कि 18 दिनों के लिए अभी बीच में जो समय आएगा, 7 मार्च से 26 मार्च का जो डेट होगा, 7 से 26 मार्च, इस बीच पर हमारे बुध देव जो कि ग्रहों के राजकुमार माने गए हैं, ये बुध भी पहुंच जाएंगे राहु के पास। ये आपके सप्तम भाव से निकल करके एक घर आगे बढ़ेंगे। अब राहु के पास अकेलापन है, राहु के पास कोई ग्रह नहीं है, तो वो चाहेगा कि मेरे पास यदि कोई ग्रह आए, क्योंकि उसके पास शरीर नहीं है, उस पर उसको मैं अपने जीवन में मिला लूं या अपने उनके साथ मिलकर के मैं कोई विशेष इवेंट को मौजूद करूं। अब यहाँ पर राहु को एक शरीर मिल गया। किसका शरीर मिल गया? बुध का मिल गया। दूसरे तरफ से 12 नंबर की राशि जहां पर बुध गए हुए हैं, ये इनके लिए नीच की राशि मानी गई है। तो अब आपको हजारों यूट्यूब में ऐसे वीडियो मिल जाएंगे जहां पर आपके इनकम, आपके धन भाव के स्वामी और आपके इनकम भाव के स्वामी का अष्टम में जाना आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल नहीं है, ऐसा बताया जा सकता है। और किसी हद तक ये बात सही भी है, क्योंकि वैदिक एस्ट्रोलॉजी में जब कोई ग्रह अष्टम भाव पर, वो भी नीच का हो जाए, तो इसे आर्थिक दृष्टिकोण से आपके लिए अच्छा नहीं होगा, विशेष तौर पर सिंह राशि के लिए। लेकिन अब इससे कुछ बेहतर सोचने का प्रयास करते हैं, क्योंकि अच्छे में अच्छा तो सब कोई खोज लेता है, लेकिन यदि बुराई में भी हम अच्छाई खोज पाएं तो उसका प्रयास हमने किया है आपके सिंह राशि के अनुसार आपको प्रदर्शित करने का। इससे आप समझिएगा, एक टेक्निक बताने जा रहे हैं, उस टेक्निक को, उस उपाय को कीजिएगा, आप ये काफ़ी अपने जीवन को आप परिवर्तन कर सकते हैं। जो चाहेंगे, जो सोचेंगे, वो आप अपने जीवन में अट्रैक्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, ये जो उपाय, जो टेक्निक बताने जा रहे हैं, ये लाख रुपए का दवा होगा, लेकिन इसका मूल्य शून्य रुपए होगा, अर्थात बिना मूल्य के ये अनमोल पद्धति आपको जानकारी अभी होने जा रही है। समझिएगा, पूरे बारीकियों को समझिएगा, जानिएगा, ताकि आप अधिक से अधिक इस टाइम पर लाभ ले पाएं। 7 से 26 मार्च को यदि गिना जाए तो 7 तारीख को तो बुध आएंगे ही और 26 तारीख को तो चले जाएंगे। इस हिसाब से यहाँ पर जो दिन बनता है ये 18 दिन बनता है। इस टाइम पर राहु और बुध का एक कॉम्बिनेशन होगा। इसे ज्योतिष में कहा जाता है जड़ योग, जड़त्व योग कहा जाता है। लेकिन अब हम इसे कुछ नवीनतम रूप से देखते हैं। दोनों ग्रहों के कारक तत्व को उठा करके हम आपको Prediction दे रहे हैं कि वही वास्तव में होना क्या है। तो हमने एक पकड़ लिया राहु को, एक पकड़ लिया बुध को। राहु बोलता है मैं असीमित हूँ, मेरे पास कोई दायरा नहीं है, और बुध बोलता है मैं आपकी बुद्धि हूँ। इस समय पर आपकी जो बुद्धिमत्ता में इतनी बड़ी शक्ति समाहित होगी कि आप कोई बड़ा डिसीजन ले सकते हैं। किस फील्ड को लेकर के? तो ये आपके अष्टम भाव पर है। अष्टम भाव है मेरे रुकावटों का। तो यदि मेरे जीवन में निरंतर रुकावट हो रही है तो मुझे एक बड़ा डिसीजन इस समय पर मिल सकता है, या मुझे अपनी बुद्धि में कुछ नया सोच रखने की आवश्यकता होगा। अष्टम भाव परिवर्तन का स्थान होता है, अर्थात मेरे अंदर जो जागरूकता है उसे मुझे परिवर्तन करने की संभावना है, क्योंकि बुद्धि अर्थात बुध भी वहां पर उपस्थित हो गए हैं आपके अष्टम भाव पर। दूसरे तरफ से बुध आपका व्यापार हो गया और राहु बोलते हैं बहुत बड़ा व्यापार को उन्नत बनाने के लिए, कार्य क्षेत्र को उन्नत बनाने के लिए एक बहुत बड़े डिसीजन की ओर आपको अग्रसित कर सकता है। यही स्थान वो स्थान हो गया जो हमारे ऑकल्ट साइंस, पूजा पाठ, गुप्त तंत्र मंत्र, ज्ञान इत्यादि से हमें जोड़ता है। आप देखिएगा इस टाइम पर सबसे ज़्यादा आप वहाँ इन्वॉल्व हो सकते हैं इस 18 दिनों में, और सिर्फ इन्वॉल्व भी नहीं हो सकते बल्कि आपको एक पॉजिटिविटी वहाँ से दिख सकती है, वहाँ से प्राप्त हो सकती है। अब विशेष बात तब होगी जब इन दोनों ग्रहों का प्रभाव आपके ठीक धन भाव को प्रभावित करेगा, क्योंकि राहु के सातवीं दृष्टि पड़ रही होगी धन भाव पर, और वहीं पर बुध के पास भी जो सातवीं दृष्टि है वो भी आपके धन भाव पर पड़ रही होगी, और ऊपर से बुध उस भाव के कारक ही, मतलब कारक के साथ साथ उस भाव के स्वामी हो गए, जो कि आपके इनकम के भी मालिक हो गए। तो क्या धन और धन में परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि आठवें घर से देख रहे हैं? तो क्या धन में परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि आठवें घर से देख रहे हैं। अब यहाँ पर दोनों ग्रहों का जो साम्राज्य है इससे आप एक्टिवेट करके उसके लॉजिक के द्वारा एक नए नवीनतम सोच को उत्पन्न करके आप इसी समय पर बड़े धनराशि को प्राप्त कर सकते हैं। जो वर्तमान में सिचुएशन चल रहा है उससे आप बाहर निकल करके एक बड़े खूबसूरत अवसर को प्राप्त कर सकते हैं। कैसा होगा समझिएगा। अब हमने यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये जो 12 नंबर की राशि है, तीन यहाँ पर इवेंट है, तीन प्रभाव यहाँ पर हैं, एक तो बुध, एक राहु, एक 12 नंबर की राशि। अब 12 नंबर की राशि है, ये हमारा होता है अवचेतन मन।
ये अवचेतन मन हो गया। राहु के पास है कल्पना। राहु कल्पना को हमने, हम जोड़ते हैं ना, राहु को कल्पना से जोड़ते हैं, हाँ, क्योंकि जो वास्तव में है नहीं उसे सोचना, यही तो राहु है। और बुद्धि, बुद्ध होता है हमारी बुद्धिमत्ता, हमारी सोच। तो इस समय पर ये तीनों को आप एक एक मिला लीजिए। अवचेतन मन में कल्पना करना है किसके लिए, सोच उत्पन्न करना है किसके लिए, अपने किसी कार्य को, किसी हमारी ड्रीम है उस ड्रीम को पूरा करने के लिए। मान लीजिए आपके कोई भी कार्य है जिसे आप पूरा करना चाहते हैं, आपको लग रहा है कि काफ़ी लंबे समय से वो कार्य मेरे पूरे नहीं हो रहे हैं, निरंतर कोई ना कोई बाधा, कोई ना कोई परेशानी आ रही है मेरे निरंतर प्रयास के बाद भी, तो इस टेक्निक को आप यूज़ कीजिएगा इस टाइम पर। रात को सोने से पाँच मिनट पहले और सुबह उठने के पाँच मिनट बाद सिर्फ इस अभ्यास को कीजिएगा और देखिएगा चमत्कार स्वयं ब स्वयं आपके आसपास मौजूद हो जाएगा। आपने एक बात सुना होगा कि ओम शांति ओम मूवी का एक डायलॉग है, यदि आप किसी चीज को शिद्दत से चाहें तो सारी कायनात उसे मिलाने में अपना सब कुछ लगा देती है, सब कुछ न्यौछावर कर देती है। उसी अनुसार हमें अपने अवचेतन मन में उस बड़े सोच को, उस बड़े जादू को ऑब्जर्व करना है, एक विजुलाइज करना है हमें, जिसके माध्यम से एक काल्पनिक रूप से हमें वो इवेंट देखना है जो हम अपने जीवन में चाहते हैं, और पॉजिटिव इवेंट होना चाहिए। मान लीजिए आपको एक बड़ा कैरियर चाहिए, बड़ा नौकरी चाहिए, तो आप सोच सकते हैं उस समय पर रात्रि के सोने से ठीक पाँच मिनट पहले कि मुझे वो जॉब मिल चुका है, या आपको धन राशि चाहिए, मुझे वो धन राशि मिल गई है, मिलने वाला है नहीं, मिल चुकी है। और उस टाइम पर जो आपके अंदर जो खुशी होगी, जो उत्साह होगी, उसे आपको महसूस करना है। आपका इस जो फेस होगा वो स्माइलिंग होना चाहिए उस टाइम पर। आपके अंदर कोई बीमारी है, कोई परेशानी है, कोई फैमिली मैटर है, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि अष्टम भाव रुकावट का है। कुछ भी रुकावट यदि जीवन में है उसको देख करके सिर्फ आप विजुलाइज करके इस इवेंट को आप प्राप्त कर सकते हैं। और यकीन मानिए ये तीनों जो प्रभावी हैं, जो बारह नंबर की राशि है, राहु है, बुध है, इन तीनों का संगम सिर्फ ये अट्ठारह दिनों तक रहेगा। क्या इसके बाद नहीं कर सकते? तो हाँ, इसके बाद भी इसे बहुत लंबे समय तक भी कर सकते हैं, लेकिन यकीन मानिए इस 18 दिनों में यदि नियम से और पूरे अंदर से तन्मय होकर के आपने उसे सोच लिया और उस क्षेत्र में आपने काम भी करना है भाई कि हमने कोई चीज़ अच्छा सोचा है तो उसके लिए मुझे कार्य भी करना है, आप देखेंगे वही सब चीज़ आपके जीवन में अट्रैक्ट हो रहा है, क्योंकि राहु यहाँ इन्वॉल्व हो गया। राहु का काम, हमने राहु को हमेशा बोलते हैं राहु चुंबक है, तो राहु खींचने का काम करेगा और उसी समय पर आपके जीवन में सब कुछ खिंचाएगा। और ये राहु अभी नहीं बल्कि ये पूरे मई 2025 तक रहेंगे। इस हिसाब से अभी से ये कार्य प्रारंभ कर दीजिए। राशि का जब वीडियो बनता है हमने कमेंट पे सभी का कमेंट पढ़ते हैं।
सबको जवाब नहीं दे पाते हैं, इसके लिए क्षमा चाहेंगे। लेकिन कई जगह ऐसा लिखा होता है कि सिंह राशि का जीवन हमेशा दूभर होता है, कष्टमय होता है। आखिर सिंह राशि वाले क्या ऐसा कर दिए भाई जिसके कारण से आपके जीवन में इतना दूभर, इतना कष्ट होता है? होता है जीवन में। भगवान श्री राम जी को भी वनवास भोगना पड़ा था चौदह साल के लिए। सबके जीवन में सुख दुख दोनों संग में रहते, समय पड़े नारायण सहते। लेकिन यदि हम उसे सोचेंगे ही नहीं, अच्छा मानेंगे ही नहीं, तो कैसे वो इवेंट होगा? ध्यान रखिएगा, इस संसार में प्रॉब्लम नहीं होता, प्रॉब्लम होता है तो सिर्फ यहाँ होता है। और जब यहाँ हमने ठीक कर लिया, अर्थात अपने सोच से, अपनी कल्पना शक्ति से इसे स्ट्रांग बना लिया, तो वो सब इवेंट हमारे जीवन में अपने आप आकर्षित होकर के हमें वो सब चीज़ घटित हो, होते हुए नजर जरूर आ पाती है। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। आपने यदि समझा, जाना, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।